नमस्कार, जय हिंद। All Exam Guide Guru का यूट्यूब चैनल आप सभी देख रहे हैं। दोस्तों, आज से आपके लिए टेस्ट सीरीज स्टार्ट हो रही है जिसमें 2000 gk gs के टेस्ट हम आपको कवर कराएंगे। पिछले 30 साल से बार बार एग्जाम में आए हुए 2000 क्वेश्चन कवर कराने वाले हैं और जिसको ये पूरे 2000 के 2000 क्वेश्चन लगाने हैं, याद करने हैं, वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। सब्सक्राइब कर लोगे तो नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। टाइमिंग शाम को 6 बजे रखी है जिससे आप लोग फ्री होकर पढ़ सको। 6 बजे के बाद सात, सात बजे 8 बजे रात में कभी भी आप देख लेना वीडियो को, लेकिन सब्सक्राइब कर लेना तभी आपको जो है नोटिफिकेशन मिलेगा। 2000 पूरे क्वेश्चन कराऊंगा, ये वादा है। करते हैं इस वीडियो को बिना देर के स्टार्ट। आप सभी से उम्मीद करते हैं कि आपने लाइक भी कर दिया होगा वीडियो को। पहला क्वेश्चन देखो, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। एक युद्ध था जिसका नाम था वांडीवाश का युद्ध, जो कि हुआ था अंग्रेज और फ्रांस के बीच में। वांडीवाश का युद्ध कब लड़ा गया था? तो वांडीवाश का जो युद्ध है, यहां पर आपको सन देखिए 1740, 60, 80 या फिर 1800। तो वांडीवाश का जो युद्ध लड़ा गया था, राइट आंसर हो जाएगा 1760 में लड़ा गया था। और ये कहां पर हुआ था? तमिलनाडु में हुआ था, अंग्रेजों के बीच में और फ्रांसीसियों के बीच में। ऑप्शन नंबर बी 1760 प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है। विश्व भारती विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? नाम पढ़ो आप, महात्मा गांधी, राजा राममोहन राय, रविन्द्रनाथ टैगोर और दयानंद सरस्वती। विश्व भारती विश्वविद्यालय, तो विश्व भारती विश्वविद्यालय जो था इसकी स्थापना की गई थी रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा। Option number C Rabindranath Tagore ji बिल्कुल सही आंसर है। भारत में प्रथम भारतीय महिला विश्वविद्यालय की स्थापना इनमें से किसने की? सबसे पहला महिला विश्वविद्यालय किसके द्वारा स्थापित किया गया, ये क्वेश्चन है। तो सबसे पहला जो महिला विश्वविद्यालय है, यहां पर ऑप्शन पढ़ लीजिए, कॉर्नवालिस, डी के कार्वे, रविन्द्रनाथ टैगोर और जवाहरलाल नेहरू। राइट आंसर हो जाएगा डी के कार्वे जी ने सबसे पहला महिला विश्वविद्यालय स्थापित किया था भारत में, ऑप्शन नंबर बी। सोने का सबसे बड़ा सिक्का क्या कहलाता है? बताइए, सोने का सबसे बड़ा सिक्का क्या कहलाता है? ऑप्शन आपने पढ़ ही लिए होंगे। यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए उसमें से राइट आंसर है सोने का सबसे बड़ा सिक्का कहलाता है संसब। ऑप्शन नंबर ए, सोने का सबसे बड़ा सिक्का कहलाएगा संसब। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया था? तो गीता का अंग्रेजी में अनुवाद करने का श्रेय यहां पर आपको जो नाम दिए गए हैं, राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो गीता का अंग्रेजी में अनुवाद करने का श्रेय जाता है विलियम विल्किंस को। Option number B, William Wilkins ने गीता का जो है अंग्रेजी में अनुवाद किया था। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर है। वायरस की खोज इनमें से किसके द्वारा की गई? बताइए, वायरस के खोजकर्ता कौन थे? तो वायरस के जो खोजकर्ता है यहां पर आपको जो नाम दिए गए हैं, राइट आंसर हो जाएगा इवानोविस्की। ऑप्शन नंबर सी पढ़िए।
इनके द्वारा जो है वायरस की खोज की गई थी। इवानोविस्की, ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर है। सिकंदर के घोड़े का नाम क्या था बताइए? सिकंदर के घोड़े का नाम इनमें से क्या था? आपको ऑप्शन दिख रहा होगा, बताइए क्या हो जाएगा राइट आंसर। तो सिकंदर के घोड़े का नाम था बुकाफेला, ऑप्शन नंबर ए बुकाफेला ये सिकंदर के घोड़े का नाम था। आपको कमेंट करके बताना कि चेतक, ऑप्शन नंबर डी पढ़िए, चेतक, चेतक किसके घोड़े का नाम था? मैं आपको दो ऑप्शन दे रहा हूं, छत्रपति शिवाजी या फिर आपका महाराणा प्रताप जी। बताइए सिकंदर जो है किसके घोड़े का नाम था, छत्रपति शिवाजी या महाराणा प्रताप जी? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आपको बताना है। अगला क्वेश्चन देखिए, संसद भवन का उद्घाटन लॉर्ड इरविन द्वारा किस वर्ष किया गया था बताइए? संसद भवन का जो उद्घाटन किया गया था लॉर्ड इरविन के द्वारा किस वर्ष किया गया था? क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए राइट आंसर? तो संसद भवन का जो उद्घाटन किया गया था वो किया गया था 1927 में लॉर्ड इरविन ने किया था। ऑप्शन नंबर बी 1927 बिल्कुल सही आंसर है। वज्जी महाजनपद की राजधानी कहां थी बताइए? वज्जी महाजनपद की राजधानी जो थी ये कहां पर थी? तो वज्जी महाजनपद की राजधानी जो थी, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं Vaishali, option number B Vaishali जो था ये वज्जी महाजनपद की राजधानी थी। ऑप्शन नंबर बी वैशाली प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन पूछा गया कि अमीर खुसरो का उपनाम क्या था बताइए? अमीर खुसरो का उपनाम इनमें से क्या था? क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो अमीर खुसरो का जो उपनाम था, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर क्या हो जाएगा? अमीर खुसरो का उपनाम था आपका तोताए हिंद, ऑप्शन नंबर यहां पर डी तोताए हिंद, ये अमीर खुसरो का जो था उपनाम था। ऑप्शन नंबर डी तोताए हिंद प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। दोस्तों जैसा कि आपके एग्जाम आने वाले हैं, आपके लिए हमने gk की पीडीएफ तैयार की है। इस gk की पीडीएफ में आपके history, polity, geography, science, computer, विविध लगभग लगभग हर gk gs का पोर्शन कवर रहेगा। और आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं इसमें से आपको क्वेश्चन बहुत सारे फंसेंगे। ये क्वेश्चन टोटल हमने जो निकाले हैं, टोटल पंद्रह हजार क्वेश्चन निकाले, मैं आपको दिखा भी देता हूं। ये देखिए लास्ट क्वेश्चन पंद्रह हजार दो, पंद्रह हजार एक, पूरे क्वेश्चन पंद्रह हजार आपको वन लाइनर के फॉर्मेट में मिल जाएंगे। इसकी पीडीएफ नौ सौ रुपए की है, लेकिन अभी एग्जाम चल रहे हैं इसलिए केवल और केवल आपको ये जो पीडीएफ मिलेगी ये सौ रुपए में मिल जाएगी। जिसको भी चाहिए अभी ले लो, एक दो दिन तक का ऑफर है, उसके बाद फिर इसका प्राइस बढ़ जाएगा। सौ रुपए में आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी। जिसको भी चाहिए नीचे दिए गए नंबर पर आप जो है फोन पे, गूगल पे, पेटीएम के माध्यम से पेमेंट करके उस पर व्हाट्सएप पे बात कर लीजिए, चाहे कॉल कर लीजिए। कॉल ना उठाऊं तो व्हाट्सएप कर लेना, पेमेंट करके उसका स्क्रीनशॉट मुझे दे देना, आपको ये पंद्रह हजार एक साथ पूरे क्वेश्चन मिल जाएंगे। यदि आपने ये रट लिए, लगा लिए, तो भारत का कोई भी एग्जाम है जहां gk आता है, आपका जो है हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन कई इसमें से फंसने वाले हैं। पंद्रह हजार क्वेश्चन कम नहीं होते, जरूर ले लेना, ऑफर लिमिटेड समय के लिए है।
अगला क्वेश्चन पढ़िए, इसमें पूछा गया कि भारतीय पशु चिकित्सा संस्थान कहां पर है? भारतीय पशु चिकित्सा संस्थान जो ऑप्शन आपको दिए गए हैं कहां पर है, क्या राइट आंसर हो जाएगा? तो पशु चिकित्सा संस्थान जो पड़ता है यह है आपका इज्जत नगर में, ऑप्शन नंबर बी इज्जत नगर में पशु चिकित्सा संस्थान है, ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन है कि शिवालिक पर्वत का प्राचीन नाम क्या है, बताइए। शिवालिक पर्वत का प्राचीन नाम क्या है, क्या हो जाएगा राइट आंसर? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं तो शिवालिक पर्वत का जो है प्राचीन जो नाम है वो है आपका मैनाक पर्वत, ऑप्शन नंबर यहां पर ए, मैनाक पर्वत, ये शिवालिक पर्वत का प्राचीन नाम है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह पुस्तक के लेखक कौन है, बताइए। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है, यहां पर आपको जो नाम दिए गए उनमें से बताना है, क्या हो जाएगा राइट आंसर। तो अठारह सौ सत्तावन पुस्तक जो विद्रोह है उसके जो लेखक हैं वो है आपके Ashok Mehta ji, option number C पढ़िए, अशोक मेहता जी इसके लेखक हैं, ऑप्शन नंबर सी यहां पर प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि गोल गुंबज का निर्माण कब हुआ था, बताइए। गोल गुंबज का निर्माण कब हुआ था, क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो गोल गुंबज का जो निर्माण हुआ था, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा गोल गुंबज 1660, ऑप्शन नंबर बी 1660 में गोल गुंबज का निर्माण हुआ था, ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भारत में नागरिक सेवा का जनक किसे कहा जाता है? नागरिक सेवा का जनक भारत में किसको कहा जाता है, क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो भारत के अंदर नागरिक सेवा का जनक कहा जाता है लॉर्ड कॉर्नवालिस को, option number D Lord Cornwallis को नागरिक सेवा का जनक कहा जाता है, राइट आंसर हो जाएगा। किस शासक ने महाराजाधिराज की उपाधि ग्रहण की थी, बताइए। महाराजाधिराज की उपाधि किस शासक ने ग्रहण की थी, क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो महाराजाधिराज चंद्रगुप्त प्रथम ने यह उपाधि ग्रहण की थी, ऑप्शन नंबर बी चंद्रगुप्त प्रथम ने महाराजाधिराज की उपाधि ग्रहण की थी, राइट आंसर हो जाएगा। भारत रत्न के बाद देश का दूसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार कौन सा है? तो भारत रत्न के बाद यदि आप देखेंगे तो देश का दूसरा सर्वोच्च नागरिक जो पुरस्कार है वो है हमारे देश का Padma Vibhushan. Option number C पढ़िए, ऑप्शन नंबर सी में लिखा हुआ है पद्म विभूषण, ये दूसरा सबसे बड़ा पुरस्कार है हमारे देश का। <clears throat> भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड का मुख्यालय कहाँ है, बताइए। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड का मुख्यालय, तो भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड का जो मुख्यालय है ये आपका पड़ता है मुंबई में, ऑप्शन नंबर बी बीसीसीआई जिसको बोलते हैं, बीसीसीआई का मुख्यालय मुंबई, ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। विश्व की प्रथम नियोजित बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना <clears throat> किस देश में है? नियोजित बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना, क्या आंसर हो जाएगा? तो विश्व की सबसे पहली नियोजित बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना ये आपकी सबसे पहली है अमेरिका में, ऑप्शन नंबर ए अमेरिका से स्टार्ट हुई थी, option number A America right answer है।
कानून दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? इनमें से कानून दिवस कब मनाया जाता है? तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से राइट आंसर हो जाएगा कानून दिवस 26 नवंबर को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी 26 नवंबर को जो है कानून दिवस मनाया जाता है। प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, <clears throat> अहमदाबाद का पुराना नाम क्या था बताइए। अहमदाबाद को पहले किस नाम से जाना जाता था? पुराना नाम क्या था अहमदाबाद का? क्या हो जाएगा राइट आंसर? <clears throat> तो अहमदाबाद का जो पुराना नाम था वो था आपका कर्णावती। ऑप्शन नंबर भी पढ़िए, कर्णावती, ये अहमदाबाद का पुराना नाम था। ऑप्शन नंबर यहां पर बी प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा कर्णावती। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या पूछा गया है? तो अगले प्रश्न में पूछा गया है कि म्यांमार देश की संसद का नाम क्या है बताइए। हमारा पड़ोसी देश म्यांमार, इसकी जो संसद है उसका नाम क्या है? क्या हो जाएगा राइट आंसर इस प्रश्न के लिए? तो म्यांमार देश की जो संसद है उसका नाम है आपका Pyithu Hluttaw. Option number C Pyithu Hluttaw, ये म्यांमार देश की संसद का नाम है। ऑप्शन नंबर यहां पर आपका सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। <clears throat> अगला क्वेश्चन देखिए, समता स्थल किस किनका समाधि स्थल है बताइए। समता स्थल ये किनका समाधि स्थल है? इनमें से जो ऑप्शन दिए गए हैं आपको, समता स्थल किसका समाधि स्थल है? क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो समता स्थल जो है आपका ये समाधि स्थल है जगजीवन राम जी का। Option number A Jagjivan Ram ji का समाधि स्थल है, उसका नाम है समता स्थल। ऑप्शन नंबर यहां पर ए आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि अल मुखबरात किस देश की गुप्तचर गुप्तचर संस्था है? अल मुखबरात किस देश की गुप्तचर संस्था है? तो ये आपकी इराक की बहुत फेमस गुप्तचर संस्था है अल मुखबरात। ऑप्शन नंबर बी इराक की फेमस गुप्तचर संस्था है, जैसे हमारे देश में रॉ है, ठीक है, ऐसे ही इराक में है अल मुखबरात। कुरनूल किस नदी के किनारे बसा है बताइए। कुरनूल किस नदी के किनारे बसा हुआ है? बहुत आईएमपी क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन। तो कुरनूल आपका बसा है तुंगभद्रा नदी के किनारे। ऑप्शन नंबर ए तुंगभद्रा नदी के किनारे कुरनूल बसा है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन है कि विश्व की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित मृत ज्वालामुखी बताइए। सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित मृत ज्वालामुखी इनमें से कौन सा है? तो सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित जो मृत ज्वालामुखी है वो है आपका एकांकागुआ। ऑप्शन नंबर डी पढ़िए, एकांकागुआ, ये सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित जो है मृत ज्वालामुखी की श्रेणी में आता है एकांकागुआ। ऑप्शन नंबर आपका डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा बताइए। हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीप इनमें से कौन सा है? क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो हिंद महासागर का यदि आप सबसे बड़ा द्वीप देखेंगे तो मैडागास्कर, ऑप्शन नंबर सी पढ़िए, मैडागास्कर। ये हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीप है मैडागास्कर, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, कांग्रेसी बनो का नारा किसने दिया था बताइए। कांग्रेसी बनो ये जो नारा है ये किसके द्वारा दिया गया था? क्या हो जाएगा राइट आंसर? <clears throat> तो कांग्रेसी बनो ये जो नारा है ये आपका दिया गया था बदरुद्दीन तैयब जी के द्वारा, ऑप्शन नंबर डी। बदरुद्दीन तैयब जी ने बोला था कि कांग्रेसी बनो, ये नारा उन्होंने दिया था। ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन है कि स्वतंत्र बांग्लादेश का निर्माण कब हुआ था बताइए। पहले पाकिस्तान ही था, पूर्वी पाकिस्तान और पश्चिमी पाकिस्तान, तो स्वतंत्र बांग्लादेश जो बनाया गया था वो कब बनाया गया था? क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो स्वतंत्र बांग्लादेश आपका यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा 1971 में बनाया गया था, ऑप्शन नंबर डी 1971 यहां पर प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा स्वतंत्र बांग्लादेश के लिए। पाकिस्तान का सबसे बड़ा नगर इनमें से कौन सा है बताइए। पाकिस्तान का सबसे बड़ा नगर, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं कौन सा है, क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो पाकिस्तान का सबसे बड़ा नगर है आपका Karachi, option number B Karachi Pakistan का सबसे बड़ा नगर है। श्रीलंका की पुरानी राजधानी कहां पर थी इनमें से बताइए। श्रीलंका की जो पुरानी राजधानी थी वो कहां पर थी, जो ऑप्शन दिए गए हैं क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो श्रीलंका की जो पुरानी राजधानी थी राइट आंसर हो जाएगा <clears throat> यहां पर इस प्रश्न के लिए। एक काम कीजिए, इस प्रश्न का आंसर आप कमेंट करके बताओ, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, मैं आप पे छोड़ता हूं, ठीक है। एक क्वेश्चन आपके लिए दिया गया है, आप कमेंट करके बताओ कि श्रीलंका की पुरानी राजधानी कहां पर थी, ठीक है, कमेंट करके आंसर देना, देखते हैं किस किस को पता है। जायकवाड़ी परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो जायकवाड़ी परियोजना जो है यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा, ये गोदावरी नदी पर स्थित एक परियोजना है, ऑप्शन नंबर सी जायकवाड़ी परियोजना गोदावरी नदी पर स्थित है। शरीर में हीमोग्लोबिन का मुख्य कार्य क्या है बताइए। शरीर के अंदर हीमोग्लोबिन का जो मुख्य कार्य है वो क्या है, यहां पर जो ऑप्शन दिए गए उसमें से बताना है। तो हीमोग्लोबिन करता है ऑक्सीजन का परिवहन करना, ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। हीमोग्लोबिन का जो मुख्य कार्य है वो है आपका ऑक्सीजन का परिवहन करना, ऑप्शन नंबर यहां पर आपका डी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, जहांगीर महल किस किले में स्थित है बताइए। जहांगीर महल इनमें से किस किले में स्थित है, क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो जहांगीर महल जो है ये आपका आगरा के किले में है, ऑप्शन नंबर ए आगरा के किले में है जहांगीर महल, राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि पृथ्वी पर कुल जल का प्रतिशत कितना मीठा जल है? तो पृथ्वी पर जो जल है उसमें दो दशमलव पांच प्रतिशत मीठा जल आता है। ऑप्शन नंबर बी दो दशमलव पांच प्रतिशत जो जल है वो मीठा जल है, पृथ्वी पर जो जल स्थित है। पुष्टि मार्ग के दर्शन की स्थापना किसने की थी बताइए? पुष्टि मार्ग के दर्शन की स्थापना इनमें से किसने की थी? तो पुष्टि मार्ग के दर्शन की स्थापना जो की थी वल्लभाचार्य जी ने की थी। ऑप्शन नंबर डी वल्लभाचार्य जी ने पुष्टि मार्ग के दर्शन की स्थापना की थी। राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ब्लैक होल सिद्धांत की खोज किसके द्वारा की गई थी बताइए? ब्लैक होल सिद्धांत इसकी जो खोज है किसके द्वारा की गई थी? तो ब्लैक होल सिद्धांत की खोज की थी एस चंद्रशेखर जी ने। Option number C S Chandrashekhar ji ने ब्लैक होल सिद्धांत की खोज की थी। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यहां पर प्रश्न के लिए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भारत तक समुद्री मार्ग की खोज किसके द्वारा की गई बताइए? भारत तक समुद्री मार्ग की खोज जो खोज की गई थी इनमें से किसके द्वारा की गई थी? तो ये की गई थी आपकी पुर्तगालियों के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए पुर्तगालियों के द्वारा भारत तक समुद्री मार्ग की खोज की गई थी। ऑप्शन नंबर यहां पर आपका ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अभिनव भारत का आयोजन किसने किया था बताइए? अभिनव भारत का आयोजन किसके द्वारा किया गया? तो अभिनव भारत का आयोजन वीर सावरकर जी द्वारा किया गया। ऑप्शन नंबर सी वीर सावरकर जी द्वारा अभिनव भारत का आयोजन किया गया। राइट आंसर हो जाएगा। सोमपेंस कहां के निवासी हैं बताइए? सोमपेंस जो हैं ये कहां के निवासी हैं? तो सोमपेंस जो आपके हैं यहां पर आपको जो ऑप्शन दिया गया है राइट आंसर हो जाएगा, ये निवासी हैं निकोबार द्वीप के। ऑप्शन नंबर ए निकोबार द्वीप के निवासी हैं सोमपेंस। श्रीनगर किस नदी के किनारे स्थित है? श्रीनगर इनमें से किस नदी के किनारे स्थित है? तो श्रीनगर जो आपका है यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं झेलम नदी के तट पर या झेलम नदी के किनारे श्रीनगर है। ऑप्शन नंबर डी झेलम नदी के किनारे या झेलम नदी के तट पर श्रीनगर स्थित है। राइट आंसर हो जाएगा। एस्टिग्मेटिज्म किस अंग की बीमारी है बताइए? एस्टिग्मेटिज्म इनमें से किस अंग की बीमारी है? तो एस्टिग्मेटिज्म ये आंख संबंधी बीमारी है। ऑप्शन नंबर यहां पर भी आंख संबंधी बीमारी है एस्टिग्मेटिज्म। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। पोस्ट ऑफिस के लेखक कौन है बताइए? पोस्ट ऑफिस के लेखक कौन है? क्या हो जाएगा राइट आंसर पोस्ट ऑफिस के लेखक के लिए? तो पोस्ट ऑफिस के जो लेखक हैं यहां पर आपको जो ऑप्शन दिया गया है राइट आंसर हो जाएगा रविंद्रनाथ टैगोर जी, ये पोस्ट ऑफिस के लेखक हैं। ऑप्शन नंबर सी रविंद्रनाथ टैगोर जी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है बताइए? विश्व स्वास्थ्य दिवस इनमें से कब मनाया जाता है? क्या आंसर हो जाएगा? तो विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है आपका सात अप्रैल को। ऑप्शन नंबर ए सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि सीसा संचायक बैटरी में किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? सीसा संचायक बैटरी में, तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उनमें से सीसा संचायक जो बैटरी है उसमें जो प्रयोग किया जाता है वो प्रयोग किया जाता है सल्फ्यूरिक अम्ल का। ऑप्शन नंबर बी सल्फ्यूरिक अम्ल का यूज होता है। पंचायती राज की त्रिस्तरीय समिति का गठन किस समिति द्वारा किया गया था? तो पंचायती राज के त्रिस्तरीय समिति का जो गठन किया गया था बलवंत राय मेहता समिति के द्वारा किया गया था। Option number C Balwant Rai Mehta समिति जो है इनके द्वारा किया गया था त्रिस्तरीय समिति का गठन। वह एकमात्र कौन सा राज्य है जहां पायराइट उत्पन्न किया जाता है? तो एकमात्र राज्य जहां पर पायराइट उत्पन्न किया जाता है वो है आपका बिहार राज्य। ऑप्शन नंबर ए बिहार एकमात्र राज्य है जहां पर आप जो है पायराइट उत्पन्न करते हो। राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, हूणों ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया? हूणों ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया? तो हूणों के द्वारा जो आक्रमण किया गया था यह किया गया था आपका स्कंदगुप्त के समय। ऑप्शन नंबर सी स्कंदगुप्त के समय हूणों ने आक्रमण किया था। राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक कौन था? तो राष्ट्रकूट वंश का जो संस्थापक था, यहां आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा दंती दुर्ग। ये राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक था। Option number B Danti Durga right answer है। मनुष्य के शरीर की सभी उपापचयी क्रियाओं को कौन नियंत्रित करता है? तो हमारे शरीर की सभी उपापचयी क्रियाएं जो रहती हैं उसको नियंत्रित करता है थायरोक्सिन ग्रंथि। ऑप्शन नंबर सी थायरोक्सिन ग्रंथि बिल्कुल राइट आंसर है। यहां पर हो गए आपके 50 प्रश्न। अब हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। यदि आपको ये कंटिन्यू चाहिए तो हमें पार्ट टू लिख दो कमेंट में कि सर पार्ट टू लाइए। आपके लिए 2000 पूरे क्वेश्चन कराएंगे, चाहे 10 लोग देखें चाहे 50 लोग देखें, डिपेंड ये करता है कि आप लोग शेयर कर दिया करो। जिसने पूरा वीडियो देखा वो शेयर करेगा तो ज़्यादा लोग देखेंगे, तो ज़रूर शेयर कर देना। हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।